latest Updates के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। साथ ही नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें।
महाराष्ट्र के पालघर में दो साधुओं समेत तीन लोगों की मॉब लिंचिंग के मामले में गृह मंत्री अमित शाह ने महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे से रिपोर्ट मांगी है। उद्धव ठाकरे की गृह मंत्री शाह से सोमवार को फोन पर बातचीत भी हुई है, जिस पर ठाकरे का कहना है कि उन्होंने गृह मंत्री अमित शाह और उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को इस बारे में जानकारी भी दी है। महाराष्ट्र सरकार ने इस पूरे मामले में 110 लोगों को गिरफ्तार किया है, जिसमें नाबालिग भी शामिल हैं। उद्धव ने आगे कहा कि पालघर मॉब लिंचिंग मामले में सांप्रदायिकता का एंगल नहीं है। इस घटना को धार्मिक रंग देना सही नहीं है। इसी के साथ ही उन्होंने बताया कि इस पूरे मामले में दो पुलिसकर्मियों को सस्पेंड भी कर दिया गया है, जबकि इस केस की जांच अब सीआईडी को सौंप दी गई है। इस पूरे मामले में उद्धव ठाकरे के बचाव में बेटे और पर्यटन मंत्री आदित्य ठाकरे ने ट्वीट करते हुए लिखा, पालघर मामले में मुख्यमंत्री ने अपना बयान दे दिया है। मैं सभी राजनीतिक दलों को याद दिलाना चाहता हूं कि पालघर मामले में पुलिस गिरफ्तारी कर चुकी है। महाराष्ट्र सरकार इस तरह के अपराधों को कभी माफ नहीं करती। वहीं महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस ने भी साधु की हत्या के मामले में सख्त कार्रवाई की मांग की है। उन्होंने ट्वीट करते हुए लिखा, पालघर में मॉब लिंचिंग की घटना वाला वीडियो हैरान करने वाला है और अमानवीय है। कोरोना वायरस की विपदा के समय ऐसी घटना और भी अधिक परेशान कर देती है। मैं राज्य सरकार से मांग करता हूं कि इस पूरे मामले की हाई लेवल जांच करवाई जाए। बता दें कि पालघर के गढ़चिंचले गांव में 16 अप्रैल की रात को साधुओं समेत तीन लोगों की पीट पीट कर हत्या कर दी गई थी। यह सभी अंतिम संस्कार में जा रहे थे। पुलिस की मौजूदगी में भीड़ ने इन लोगों की लाठी डंडों से पीट पीट कर हत्या कर दी थी।